Elvish Yadav मामले में दोस्तों अभी एक लेटेस्ट अपडेट सामने आ रही है, वो भी elvish yadav के फ्रेंड्स के हवाले से। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो elvish yadav के दोस्त जो कि उनके साथ हर घड़ी रहते हैं दोस्तों, हर प्रोजेक्ट के वक्त उनके साथ होते हैं, उन्हीं दोस्तों में से उनके दो दोस्तों ने फिलहाल ये स्टेटमेंट जारी किया है कि elvish yadav बिल्कुल ठीक हैं और अभी भी elvish yadav के चेहरे पर वो स्माइल बरकरार है जो हमने देखी थी जब ये सारा प्रोसीजर चल रहा था दोस्तों। और उनके दोस्तों का कहना है कि एल्विश बिल्कुल ठीक हैं, वो लोग एल्विश से मिले हैं, उनको फिलहाल इजाजत मिली है मिलने की। लेकिन सबसे बड़ी जो दुविधा वाली बात है वो ये है कि आखिरकार दो घंटे के अंदर अंदर ये सारा मामला बिगड़ा तो बिगड़ा कैसे। जी हाँ, इनका कहना है कि इनके वकील को भी वक्त नहीं मिला वहां तक पहुंचने का, और तब तक तो इन्होंने फिलहाल उनको जुडिशियल कस्टडी में डाल दिया। जी हाँ, यहाँ पे इनके दोस्तों का कहना है कि एक सौ इकसठ के अंतर्गत जो नोटिस जांच के लिए, पूछताछ के लिए दायर किया जाता है, उस नोटिस के जरिए elvish yadav को बुलाया गया था पूछताछ के लिए। और जैसे ही बुलाया गया एल्विश आ भी गए। कल संडे था, उसके बावजूद सारी कार्रवाई हो गई और दो घंटे के अंदर अंदर जो है एल्विश को जुडिशियल कस्टडी में डाल दिया गया। लेकिन उनके दोस्तों का कहना है कि हमें भरोसा है, लेकिन फिर भी उसके बाद भी आ, देखा जाए तो अगर कल को ये चीज प्रूव नहीं होती है तो एल्विश का तो टाइम और नाम दोनों चीजें खराब हो गई। उसके पेरेंट्स जो है कितने ज्यादा दुखी हैं इस बात का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। लेकिन फिर भी हम इंतजार करेंगे कि चीजें जो है फेवर में रहे, क्योंकि elvish yadav ने कुछ भी नहीं किया है, ऐसा उनके दोस्तों का कहना है दोस्तों कि एल्विश बिल्कुल भी गिल्टी नहीं है और इसीलिए एल्विश जो है वो कोई भगौड़ा नहीं है, वो तो सारी जांच में एक किस्म से सहयोग कर रहा था। जैसे ही पुलिस ने बुलाया एल्विश वैसे ही तुरंत चला गया। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे सवाल उठते हैं कि अचानक से ऐसा क्या हुआ, और यहाँ पे उनके दोस्तों का ये भी कहना है कि अब तक कोई प्रमाण है नहीं, कोई पुख्ता सबूत है नहीं। आप सभी को क्या कुछ कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।